Hey friends, welcome to my channel ABROCKZZ Teams. तो मैं आप लोगों के लिए आगे भाइयों मैच कवर करने जो कि खेला जाएगा फुटबॉल सीरीज लीग का NAP vs SAS के बीच दो घंटे नौ मिनट बाद। बात करें भाइयों सबसे बड़ी कि इसकी फाइनल team आपको लाइनअप्स के बाद कहाँ मिलेगी। लाइनअप्स के बाद आपको इसकी फाइनल team मिलेगी मेरे चैनल पर, जिसका नाम ABROCKZZ dream11 teams. फटाफट आकर इस पर जुड़ो और इधर आप पा सकते हो हंड्रेड परसेंट विनिंग team हर मैच की एंड जीत सकते हो कुछ ऐसे। हाँ मैं ओपन team भी देता हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है, आपको इसकी भी ओपन मिल जाएगी, लेकिन अगर आप जुड़ते हैं तो, क्योंकि मैं यहाँ पे एक मतलब वैसे अभी मैंने वोटिंग अभी वोटिंग डालूंगा, अगर जितने मतलब अगर अराउंड भाइयों फिफ्टी हंड्रेड वोट्स में से अगर मिनिमम हंड्रेड, क्योंकि वैसे तो बहुत वोट आ जाएंगे, मिनिमम हंड्रेड वोट में से एटी परसेंट के भी येस हो गए तो मैं team दे दूंगा, ऐसी कोई बात नहीं है। तो चलिए भाई शुरू करते हैं। इन्वेस्टमेंट प्लान बता देता हूँ। लो इन्वेस्टमेंट करना, हाईली रिस्की मैच है, दोनों team स्ट्रॉन्ग है, तो जब भी आमने सामने दो team स्ट्रॉन्ग होती है सबसे मुश्किल होता है भाइयों यहाँ से प्लेयर छानना डिफेंडर से, क्योंकि भाइयों ये पता नहीं किसके हाईएस्ट स्कोर करके जाएगा, इसलिए लेस इन्वेस्टमेंट बहुत ही बेस्ट रहेगी आपके लिए। Head to head and three member भी बेस्ट रहेगी, फोर मेंबर भी अवॉइड कर लो आज के मैच में। हाँ तो गोल कीपर करें, सबसे मेन होता है भाई उसमें गोलकीपर छांटना, क्योंकि गोलकीपर ऐसे भी होते हैं जो एक जगह रुके रहते हैं, मतलब एक पॉइंट से ऊपर भी नहीं बढ़ेंगे, और कहीं ऐसे भी होते हैं कि आपको नौ से बारह पॉइंट सिंगल मैच में दे जाएंगे। तो गोलकीपर मैंने एस एस का रखा है क्योंकि मेरे हिसाब से आज NAP की team स्ट्रॉन्ग रहने वाली है, दोनों ही स्ट्रॉन्ग है भाई, मैं क्या बोलूँ, क्योंकि एस एस का भी जवाब नहीं और एन NAP का भाई, क्योंकि भाई देखो आपस में कभी ना कभी तो दो स्ट्रॉन्ग team को भिड़ना ही पड़ता है, तभी जाके फाइनल होता है भाई उनके मैचेस। तो मैं तो इसके साथ जा रहा हूँ। बात करूँ आगे से, यहाँ से लेने वाला जी मैर को फेरारी को, वरना मेरा कोई अंदाज़ा नहीं था कि मैं इसके फ़रारी के साथ जाऊंगा, लेकिन सिलेक्शन के कारण भी नहीं भाइयों, क्योंकि इतने टॉप प्लेयर अगर एक आधी असिस्ट भी कर गया, सिलेक्शन भी सिक्सटी वन परसेंट है और हमें बहुत बड़ा भयंकर लॉस झेलना पड़ जाएगा। तभी मैं आपको यही यही राय दूंगा कि आप जे मैर को फेरारी के साथ जाइए। आगे से बात करूँ, यहाँ से लूँगा काफ़ी बढ़िया प्लेयर जिसका नाम है के मैनोलस, जो कि काफ़ी बढ़िया खेलता है, बहुत ही ज़बरदस्त प्लेयर है, असिस्ट वगैरह भी कर लेते हैं, मतलब सिंगल असिस्ट में तो इसका जवाब नहीं, बाकी विदाउट असिस्टेंट गोल के भी आपको आराम से हर मैच में नौ से आठ पॉइंट देने की क्षमता रखता है। आगे से बात करूं, यहाँ से मैं एक और प्लेयर लेने वाला जिसका नाम है ही इसियज, जो कि मैं आपको बता दूं, आपको जैसे कि जो मेरी वीडियो हर बार देखते हैं, आपको मैंने सिखा रखा है कि एक लो प्लेयर ऐसा उठाया करो जो कि चले। तो मैं आपको बता दूँ, ये प्लेयर अगर आज की team में, अगर आज की आज के मैच में NAP ज़्यादा स्कोरिंग करती है तो आपको पता ही है कि डिफेंडर के पॉइंट्स ऑटोमेटिकली ज़्यादा हो जाते हैं, मतलब आठ नौ पॉइंट मिनिमम हो ही जाते हैं। तो इसके भी होंगे तो भाइयों फिफ्टी परसेंट सिलेक्शन है, ओपोनेंट की team में अगर नहीं हुआ तो आपको अच्छा खासा विनिंग हो सकती है। आगे से बात करूँ, यहाँ से लूँगा जी डी लोरेंजो को, जो कि काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, बहुत ही ज़बरदस्त खेलता है, इसके साथ भी आप जा सकते हैं, अच्छा प्लेयर है भाइयों। और मतलब प्रीवियस मैच में तो था नहीं, तो उसको देखते नज़रअंदाज करते हुए आप यहाँ से देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया, बहुत बढ़िया खेल चुका है और सिलेक्शन ओनली फिफ्टी सेवन परसेंट, मतलब हैरान हूँ मैं। आगे से बात करूँ, यहाँ से लेने वाला काफ़ी टॉप का प्लेयर, जिसका नाम है एफ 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 जूरिक, जो कि मैं आपको बता दूँ काफ़ी बढ़िया प्लेयर है। इसकी खासियत क्या है, क्योंकि भाइयों मिडफील्डर के अंदर क्या होता है, सिर्फ गोल करना, असिस्ट करना और गोल करना, इनको मतलब ज़्यादा नहीं मिलते। जैसे कि पॉइंट्स कि अगर यहाँ पे पास कर रहे हैं, पास कंप्लीटेड, इसके पॉइंट इनको बहुत ही कम मिलते हैं। मेन वर्क इनका गोल होता है। तो भाइयों अगर ये गोल या असिस्ट स्कोरिंग करता है तो आपको अच्छे खासे पॉइंट मिल सकते हैं। आगे से बात करूँ, यहाँ से लेने वाला हूँ जे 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 कैलेजन को, जो कि काफ़ी बढ़िया प्लेयर है। नॉर्मल है, एवरेज प्लेयर, मैं बढ़िया नहीं कह रहा, नॉर्मल, क्योंकि एक आधा गोल तो भाइयों कोई भी प्लेयर कर लेता है, तभी वो team में होते हैं। एवरेज प्लेयर है, ज़्यादा गोल करने की उम्मीद नहीं है मुझसे। और यहाँ से बात करूँ एन के एक टॉप के प्लेयर की, जिसका नाम है फैबियन रुइज़। फैबियन रुइज़ भाइयों काफ़ी ज़्यादा टॉप का प्लेयर है, तिरसठ परसेंट सिलेक्शन है। अब तक तो इसकी मेरे अराउंड नाइन्टी हो जानी चाहिए थी सिलेक्शन, क्योंकि टॉप का प्लेयर है, इसको ड्रॉप तो कर ही नहीं सकता मैं। बात करूँ स्ट्रेट फॉरवर्ड की, तो यहाँ से मैं ले रहा हूँ फ्रेंचेस्को कुपेटो को, जो कि मैं आपको बता दूँ पाँच मैचेस लगातार गोल कर रहा है, पाँच मैचेस में लगातार गोल, जो कि इवन एक मैच नहीं छोड़ रहा। इसलिए तो भाइयों इनकी team यहाँ तक पहुँची है, जो कि इतनी पावरफुल team के साथ इनका मैच है। यार एस ए एस यहाँ पे मुश्किल डालती है, क्योंकि एक प्लेयर के कारण एस ए एस की team बहुत स्ट्रॉन्ग है। और अगर ये जितने गोल करेगा, बात तो आपको पता ही है, जितने गोल करेगा उतनी असिस्ट होगी, और जो असिस्ट करेगा अगर वो प्लेयर हमारे पास ना हुआ तो लॉस पक्का है। तभी कह रहा हूँ लेस इन्वेस्टमेंट करना, क्योंकि बहुत रिस्की team है। और आगे से बात करूँ लोरेंजो को लूँगा, लोरेंजो भी यहाँ से आपको अच्छी पिक मिल जाती है, गोलिंग स्कोरर पूरी किक है, क्योंकि इनकी team काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और यहाँ से लेने वाला हूँ थोड़ा लो प्लेयर, इसका नाम है ए मिलिक, सिर्फ तीस परसेंट सिलेक्शन, इवन एक गोल भी कर गया ना, बहुत ही ज़बरदस्त विनिंग होएगी। आगे से बात करूँ कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो कैप्टन मेरा रहने वाला एल इंसीच और वाइस कैप्टन एफ एफ कैपुटो, जो कि मैं आपको बता दूं ये ये जो मैच है एस सी एस team का एक बार फिर नाइट को हुआ था, जो कि मैं सुबह उठा बहुत ही ज़बरदस्त स्कोरिंग आई थी, लेकिन इसमें एवरेज आनी है, क्योंकि मेरे को जैसा लग रहा है, क्योंकि अभी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं कि इन दोनों से कौन सी मतलब कौन सी स्ट्रॉन्ग रहने वाली है। दोनों का जवाब नहीं है, अगर इनके प्लेयर स्ट्रॉन्ग है तो इनके भी कम नहीं है, इनके स्ट्रॉन्ग है तो इनके भी कम नहीं है। भाइयों मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच के prediction के साथ। अभी के लिए बाय फ्रेंड्स, आपका दिन शुभ रहे।